Hello and welcome you all. इस video mein ham log janne Wale Hain Ki waiting ticket confirm Hoga ya nahin, इसे Kaise Pata Kiya जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे ये एप्लीकेशन दिख रहा है confirm ticket app. आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद से आप इसे ओपन करेंगे। उसके बाद से ये ऐप आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप उसे अलाउ कर देंगे, आप अपने मोबाइल से रजिस्टर कर देंगे। उसके बाद से आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं PNR status का ऑप्शन है। PNR नंबर सभी यात्रियों को पता है, वैसे कुछ लोग फिर भी कमेंट करके पूछते रहते हैं। तो अगर आपने स्टेशन जा करके टिकट बुक किया हुआ है तो PNR नंबर आपको टिकट में बाईं तरफ ऊपर कोने में यहाँ पे आपको दिख जाएगा, तो आपको PNR नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। और अगर आपने ऑनलाइन टिकट बुक किया है तो आपको PNR नंबर यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा या कहीं पे भी लिखा हुआ हो सकता है, आपको बस वहाँ से PNR नंबर ले लेना है। उसके बाद से आपको confirm ticket app में वापस आ जाना है और यहाँ पर PNR status पे क्लिक कर देना है। अब ऊपर आप यहाँ पर अपना PNR नंबर डाल देंगे। PNR नंबर डालते ही ये सर्च करके स्टेटस दिखा देगा। और नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कि इस टिकट के बारे में बताया जा रहा है कि इस टिकट के कंफर्म होने के चांसेस हाई है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है हाई चांस। उसके बाद से आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है वन कंफर्म्ड अल्टरनेट ऑप्शन। तो अगर आपने जो टिकट बुक किया हुआ है वेटिंग में है, अगर उससे कोई अच्छा विकल्प मिलता है तो उस विकल्प को भी नीचे आपको यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। हो सकता है कि कोई अच्छा विकल्प मिल जाए। उसके बाद से नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डब्ल्यू एल ट्रेंड यानी वेटिंग ट्रेंड, यानी जो वेटिंग चल रहा है कितने नंबर तक के वेटिंग कंफर्म हो रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद से देख रहे हैं दोस्तों कि ये जो वेटिंग है ना, ये वेटिंग थे और बाद में ये टिकटें कंफर्म हो गई। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कुछ वेटिंग्स का नंबर दिया हुआ है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं thirty seven G N W L thirty seven number तक का वेटिंग था और बाद में ये कंफर्म हो गया। तो आप वैसे ही बाकी भी चेक कर सकते हैं कि कितने नंबर तक के जो टिकट्स वेटिंग में थे वो कंफर्म हुए हैं। तो आपको एक ट्रेंड का पता चल जाएगा। एक तरीका और भी है जिससे आप चेक कर सकते हैं कि आपका टिकट कंफर्म होगा या नहीं होगा। ये काफ़ी विश्वसनीय तरीका है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं W L twenty four twenty five है, यानी 24 और 25 का वेटिंग है। यात्रा में 12 दिन बचे हुए हैं, यानी यात्रा स्टार्ट होने में 12 दिन बचा हुआ है और पर डे दो वेटिंग कम हो रहा है। इसका मतलब कि 12 दूना 24, यानी यात्रा का डेट आते आते जो वेटिंग है वो वहाँ तक कम हो जाएगा, यानी ये टिकट कंफर्म हो जाएगा।
वैसे ही यात्रा में 20 से 25 दिन का समय है और हर रोज़ एक वेटिंग कम हो रहा है तो भी ये टिकट कंफर्म हो सकता है। लेकिन यात्रा में 20 दिन का समय है और दो से तीन दिन के बाद से एक वेटिंग कम हो रहा है या दो दिन पर एक वेटिंग कम हो रहा है तो ऐसे में दोस्तों ये टिकट कंफर्म नहीं होगा। इस टिकट के कंफर्म होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। एक्चुअली दोस्तों इस टिकट के साथ ऐसे ही हुआ था, ये टिकट कंफर्म नहीं हुआ था। एक बात और दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो बहुत लंबा वेटिंग होता है वो भी कंफर्म हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि जब बहुत ज़्यादा वेटिंग हो जाते हैं तो रेलवे की तरफ से एक्स्ट्रा कोचेज जोड़ दिए जाते हैं, तो जो लंबे वेटिंग वाले टिकट होते हैं वो भी कंफर्म हो जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.